नमस्कार दोस्तों मेरा नाहीं मॉलिक जैन और आपका स्वागत है हमारे चैनल नवकार सिस्टम्स पर आज हम बात करें हैं इसके साथ हमने चेंच की गॉंग बेल कनेट की हुई है और यहां पर हम इस गॉंग बेल और कंट्रोलर के बारे में जानते हैं यहां पर हमने इसको दो वाय। की हैं और कंट्रोलर को अमने 220 बॉल का करण दिया हुआ है यह इस बान की है इसे पर पर्रोग्रयमिंग के बारे मैं जानते हैं इसकी अगर हमें इसके प्रोग्रामिंग मोड में जैसे कि मेन्यू के अंदर जाते हैं मेन्यू के अंदर वेहां पर GPS टाइम आ रहा है जिसकी ज़रुरत नहीं है यां क्यूसा शेडियूल हमारा कौना a शेडियूल है इसको इंक्रियमेंट नीजर की हेलों से थीक कर सकते हैं समर सेट करके सेव कर देते हैं इसके बाद हमने मेन्यू पर जाते हैं अपडेट टाइम टाइम ठीक आ रहा है हम यहां से इसका आवर और मिनट्स को ठीक कर सकते हैं फिर हम दुबारा से मेन्यू को बटन दबाते हैं अब हम यहां पर डेट मन्त और यर को हम सेट कर सकते हैं व जन्ञाइब लूब लूंगे तो ये क्रीमेड करेंगे तो ही डाउन होता है अज जिस्टीं हुआ है अगर हम पीदि यह को सब्साता है और इसी तरीके से नेकश्ली किया यह को set कर सकते हैं और save करके हम अगली option पर चले जाएंगे press down to add bell अगर हमें bell add करनी है तो down का बटन दबाएंगे क्योंकि इसमें 4 bells added है already मैं जरा उसको थोड़ा सा screen को और clear कर लेता हूँ क्योंकि इसमें 4 bells added है तो यह इसमें options आ रही है bell number 5 कि कितने बजे bell बजानी है डेली बजानी है किसी particular बजानी है वैसे इसमें by default daily रखेंगे कितनी देर के लिए बजानी है क्योंकि इसमें bell या hooter connect करेंगे तो maximum 345 seconds चाहिए आप इसमें डालिए 50 seconds gong bell या hooter के लिए reasonable नहीं है जो speaker वाली bells होती है उसके लिए controller भी अलग आता है उसमें तो time दे सकते हैं कि आप 50 seconds देना है थर्टी सेकंड देना है क्योंकि वह speaker play हो रहा है और यहां पर यह coil based gong bell या hooter होता है तो इसको आप 5 seconds से ज्यादा मत दीजिए अगर आप देंगे तो आपकी coil hooter की coil या यहां पर इसका कोई यूज नहीं है summer कि यहां पर हम इससे आगे आगे वापिस हमें उसी option में जाना है एड बेल के ओपर एड बेल में अब यहां पर summer में हम कुछ कौन से season में हमने इसको प्ले करना है वह हम इसमें mention करेंगे तो अगर हमें इन चीजों को change करना है माली जाम टाइम सेट करना है मुझे 11 11 30 का टाइम सेट करना है तो मैं increment next 11 30 तो मैं इनक्रिमेंट करके बटन दबाके रखा है तो यह time हो जाएगा 11 30 इस तरह से next अगर डेली भी जाना है जरूले डेली भी जाना है next मुझे इसका time जो है 5 seconds के लिए करना है तो मैं इसको decrement कर देता हूं यह 4 seconds करना है for example और इस तरह जे नेक्स्ट नेक्स्ट सीजन कौन्जा है summer है winter है या exam है या fall है या extra है तो मैं इसको summer पर ही set कर देता हूं और इसको मैं save कर देता हूं यह हमारी bell save हो गई अगर हमें bell में कुछ modification करनी है तो मैं menu बटन दबाता हूं modify bell press down to modify bell down करेंगे यहाँ पर हमारे पास अलग-अलग bells है मैं down करके spell number two bell number three bell number four bell number five यह bell number five अभी हमने set की थी हम उसमें as desired changes कर सकते हैं इस तरीके से हम no bell इसके बाद अब कोई bell नहीं है save करके हम मेन्यू बटन प्रेस डाउं अब हमेंड बैल डिलीट करनी है कुछ बैल हमसे गलती से एड़ हो गई हम उसको डिलीट करना चाहते हैं हम उसको डिलीट भी कर सकते हैं पर एक्जामपल इसको मुझे डिलीट करना है पर राद चाहते हैं यह डिलीट के option में जाकर हम multiple bells है और जिसको हमें delete करना है यहां से जाकर delete कर सकते हैं next menu में जाते हैं और हमारा main menu आ गया है तो इस तरीके से हम अपनी सारी options को easily use कर सकते हैं बैल को connect कर सकते हैं और अगर हमें emergency bell का feature इसमें यूज नहीं किया सकता क्योंकि इस बैल को हम पांट सेकंड से जादा continuously प्ले नहीं कर सकते तो यह feature इसके लिए suitable नहीं है अगर आप फिर emergency बज़ाना चाहते हैं तो emergency आप बजाईए और पांट सेकंड के बाद सिस्टम को आफ कर दीजिए पावर अफ कर दीजिए जैसे मैं इसमें करने वाला हूं मैंने सिस्टम को पावर अफ किया तो अब ठीक है इससे हमारी बैल खराब नहीं होगी पर अगर आप इसको continuously बजने देंगे तो आपकी बैल खराब हो जाएगी आपको यह वीडियो काफी क्लियर होगा समझ में आ गया होगा अगर आपको इस तरह के बैल कंडोलर की रिक्वार्मेंट रहती है तो आप हमें नीचे दिये हुए नमबर्स पर कॉंटाइट कर सकते हैं थैंक्स पर वाचिंग दे वीडियो